एडिशन ऑफ टू नंबर के लिए फिर से आपको जाना है वेब ऐप में, न्यू और JSP फाइल, और इसका नाम मैंने दे दिया ऐड डॉट JSP, ठीक है, ऐड डॉट JSP, ठीक है, यस। अब मैंने यहाँ पे लिखा addition of two number, addition of two number, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दो वेरिएबल मुझे चाहिए, इंटीजर ए का इज इक्वल्स टू मैंने यहाँ इनिशियलाइज कर दिया five, B is equals to मैंने लिख दिया टू, और c is equals to zero लिख दिया, semicolon, it's over. C is equals to A plus B semicolon. अब मुझे प्रिंट करना है इसका रिजल्ट, ठीक है। कैसे प्रिंट करना है, out dot print L N, यहाँ पे आप एच टी एम एल का भी आप कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। तो जैसे एच वन मैंने यहाँ पे लिखा, लिखा यहाँ पे रिजल्ट, और फिर से मैंने यहाँ पे लिखा एच टू को मैंने किया फिर से क्लोज, सॉरी एच वन को मैंने क्लोज किया, यहाँ पे लिख दिया मैंने प्लस सिंबल और लिख दिया C, that's it, semicolon, oh it's over. Now अब इसको रन करने के लिए आप एक स्मॉल सिंबल यहाँ पे देखेंगे, या रन में जाइए, रन एज कीजिए, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। लेकिन मैं क्या करूँगा, इस फाइल को सिलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और चाहूँगा यहाँ पे run as, run as, run on server. देखो यहाँ पे रिजल्ट आ गया seven, right, it is visible, perfect. मैं इसको बाकी स्टेप इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है, हाँ, क्लोज ऑल द टैब्स, तो it is visible, okay, yes, result is visible, ठीक है। अगर आपको कंपेयर भी करना है दो नंबर, अगर आपको ये कंपेयर करना है तो it's very easy, write down. देखो मैं यहाँ पे थोड़ा सा टैब यूज़ करता है ना, तो मतलब कोड अच्छा दिखे। इसको मैं लिख देता हूँ, है ना, बेसिक, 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 और ये जैसे फंडामेंटल्स है ना, फंडामेंटल्स ऑफ, ऑफ कोर Java, नहीं कोर Java नहीं, ये आएगा JSP है ना, तो जिसमें हम कोर Java कवर कर रहे हैं। अब मुझे नंबर चेक करना है, अब एक दो मिनट में हम सब कुछ और भी कर लेंगे। If A is greater than B तो क्या आएगा, इफ तो प्रिंट एल में आएगा या इज बिग, ठीक है, बिग। यहाँ पे हमें प्रिंट करो, इसकी वैल्यू प्रिंट कर देते हैं ये। अदरवाइज क्या होगा, अगर ये बड़ा नहीं है तो हो सकता है कि छोटा हो, एल्स तो होगा बी हो जाएगा बड़ा, बी इज बिग, यहाँ पे आएगा बी, और एक क्लोज कर ली मुझे चाहिए जो एल्स की हो, यस, और ये होती एक इसकी क्लोज कर ली है, नहीं एक्स्ट्रा है, इसको रिमूव करो। ये रही एल्स की क्लोज कर ली, ये रही एक की क्लोज कर ली, इट्स ओवर, ठीक है। A is big, B is big. अब चेक कर लेते हैं, फिर से रन कीजिए, क्लिक कीजिए यहाँ पे, A is big, correct, yes, और वैल्यू है फाइव। ये रहा अपना if else, ठीक है। अब मुझे जितने भी आपको तो आपने कोर Java पहले तो पढ़ा ही होगा, उसके बाद ही आप JSP करेंगे, ठीक है। If else हो गया, फॉर लूप हो गया, do while लूप है, सबके सिंटैक्स सेम ही है, कुछ चेंज नहीं है इसमें। चलो और एक मैं प्रोग्राम यहाँ पे करता हूँ लूप वाला, जो फास्ट हो जाए। आ, फॉर लूप यूज़ करता हूँ यहाँ पे, आ, और एक वेरिएबल चाहिए हमें, तो आई यहाँ पे वेरिएबल ले लिया, for i is equals to 0, i is less than 10, right, i plus plus, वाह, स्टेटमेंट क्लोज कर यूज कर लेते हैं, out dot print ln, so print ln, और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे कुछ नहीं, बस वैल्यू देनी मुझे, तो यहाँ पे मैं बी आर टैग यूज़ कर लेता हूँ, जो एस टी में ब्रेक द लाइन, और प्लस लिखूंगा यहाँ पे आई, ठीक है, हो गया, इट्स वेरी इजी। रन आगे जीरो टू नाइन, परफेक्ट। अगर मैं इक्वल टू यहाँ पे दे दूँ तो, और यहाँ से वन दे दूँ तो वन टू टेन हो जाएंगे, ठीक है, देख लेना। सेव करना है, रन करना है, आगे नहीं, इसका मतलब इसको मुझे फिर से रन करना पड़ेगा, तो जाइए यहाँ पे और run as run on server कीजिए, आगे one two ten number, very good, perfect, ठीक है। ये हुआ आपका फॉर लूप। वाइल लूप भी सेम ही है, कुछ नहीं, इस लूप को तो आप थोड़ा तोड़ दो तो बन जाएगा आपका वाइल लूप, ठीक है। ये इनिशलाइजेशन, इसको चेंज कर दो बस, ये बन गई आपकी कंडीशन। क्लोज कर ली तो नहीं आए, ये सेमीकोलन तो नहीं आएगा, और इसको हटा दो आप, यहाँ पे लिख दो लास्ट में आई प्लस प्लस, हो गया आपका वाइल लूप, है ना, बहुत ही आसान है। चलो रन करो, एरर, यस, क्या एरर है, वाइल मैंने कैपिटल लिखा, ठीक है, स्मॉल कर लेते हैं, ठीक है। I is less than equals to 10, I plus plus, let us save and let us execute, ठीक है, आ गए वन टू टेन नंबर, परफेक्ट। अब do while करना है, इसको यहाँ से हटा दो और ये लास्ट में लिख दो, ये आपका हो गया वाइल लूप। यहाँ पे लिख दिया मैंने डू, और लेकिन इसको चाहिए सेमी कोलन, क्योंकि टर्मिनेट करना है, अगर टर्मिनेट नहीं किया तो ये नीचे वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो इसे क्लोज कर लेते हैं, लेट अस एग्जीक्यूट अगेन। यहाँ पे मुझे लिखना है, नहीं लिखना है, आउटपुट तो आना चाहिए।
Run as on server, अरे वन टू टेन नंबर। यहाँ पे सर्वर स्टार्टेड है, यहाँ पे डबल क्लिक करो, आपको एक पोर्ट नंबर का पता चल जाएगा, वो है 8086 और 8089। अब जब आप रन करते हो प्रोग्राम को, यहाँ पे देख लेना 8089 पोर्ट है, उसके बाद आना चाहिए आपका प्रोजेक्ट का नाम, ठीक है, और उसके बाद आती है फाइल का, फाइल की बारी, that is the add dot J S P, right, okay perfect. ये समझ में आ गया आपको। तो ये अगर पोर्ट आपने 8088 आपने रखा, जो पहले से हाडूप या कोई और सर्वर से अगर कॉन्फ्लिक्ट होता है तो आपको बस पोर्ट नंबर चेंज करना है, ठीक है। तो अगर आपको पता ही नहीं पोर्ट क्या है, यहाँ पे आप डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको नंबर आएगा, ये नंबर आप सेम मत रखिएगा, ये नंबर आप चेंज करते जाएगा, आप चेंज करो तो आपका सर्वर रन हो जाएगा। यहाँ से आप इसको मैन्युअली आप स्टार्ट कर सकते हैं, आप स्टॉप कर सकते हैं, है ना। या स्टार्ट कीजिए या स्टॉप कीजिए, इट्स ओवर, ठीक है। हाँ, तो मैं अभी ये सर्वर विंडो को करता हूँ क्लोज। अगर आपने यहाँ पे डिलीट भी कर दिया, डोंट वरी, यहाँ पे मैं क्लो-, इसको स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है। अब मेरा नहीं वर्क होता है, इसको क्लोज कर दो, डिलीट कर दो, ठीक है। डिलीट कॉन्फ़िगरेशन कर देना, सब कुछ डिलीट, कुछ, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये हो गया स्टॉप, और यहाँ से आप नया सर्वर आप बना सकते हैं। What's, what happen with this, are you sure you want to delete Apache Tomcat that delete, इसको बाद में हम डिलीट करें क्योंकि अभी बहुत सारे प्रोग्राम्स करने हैं। तो आप कुछ नहीं, यहाँ पे डिलीट होने के बाद और एक विंडो आएगी यहाँ पे, आपको बस डबल क्लिक करना है, ये पूछेगा कि नया, नया सर्वर ऐड करना है, वही सेम प्रोसेस को रिपीट करना है, कुछ चेंज नहीं होगा, ठीक है। Yes, I hope this program is working. Let me test again. या अब देखो, हाँ यस, अब फेल टू स्टार्ट वाला एरर आ गया, इस एरर की हम राह देख रहे थे, ठीक है। यहाँ पे देखो सर्विस, इसको मैं करूँ एग्जिट, इसको एग्जिट कर लेते हैं। जैसे सर्वर में जाएंगे, सर्वर में देखो यहाँ पे स्टार्ट करें, देखते हैं स्टार्ट हो गया नहीं होगा, as encounter the problem, right, ठीक है। डिटेल में जाते हैं कि ये नहीं हो रहा है, डोंट वरी, अब इसको डिलीट ही करना पड़ेगा। कैसे डिलीट करना है, यहाँ पे जाके डिलीट कर दो, ओके यस, अब ये सर्वर हो गया डिलीट। अब ये प्रोग्राम अगर मैं रन भी करूँ तो ये रन होगा ही नहीं क्योंकि सर्वर इज मिसिंग। अभी यहाँ पे क्लिक करो, अब आपको ऐड करना है टॉमकैट। ये अगर ये नहीं दिखाई दे रहा है ना, इसको थोड़ा सा स्ट्रेच करो, ठीक है, मिल गया। नेक्स्ट सारे के सारे प्रोजेक्ट ऐड कर दो यहाँ पे, फिनिश कर दो, मतलब सारे के सारे प्रोजेक्ट हो गए कॉन्फ़िगर, ठीक है। अब इसको रन करें, यस इट इज़ वर्किंग। अब पता चला जितने भी एरर, अगर आपको कुछ ऐसा एरर आता है जिसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, एरर को पूरा कॉपी करो, गूगल पे डालो, गूगल आपको सोल्यूशन देगा।